कि हलो मेरे प्यारे साथियों कैसे हैं उमीद करता हूं एक दम स्वस्त होंगे और अपनी मंजिल में आप व्यस्त होंगे मंचिल पहाने के लिए बिल्कुल जो भी आपका टरगेट तो यसको परूशतान पूश्ता दीज उसके लागट गर कंशन, के पूछ भी जो भी आपकर हम से इसको फोटीर अपूर्व करने में, बोर्ट की पुराने प्रसंद पत्रुपलत है पाले लिस्ट बना रखिए मैंने टाइसू प्लस पेपरों का सोल्यूशन करवा रखा अगर बहतर तयारी करने चाहते हो वाकम सेलेक्शन चाहिए एक बार सारे वीडियो देख लो बहुत बहतरीन तयारी आपकी होने वाली है त तो बढ़ते हैं आगे पहले कोशन की तरफ देख लेते हैं आपका पहला कोशन क्या है अनाथ रखने के लिए बड़े मर्दवांड गोरेवे कोठे राजिस्तान की किस प्राचीन इस्तल से प्राप्त हुए थे तो इसका जो राइट अंसर हो जागा आपका कौन सा ऑप्श जाता क्या का जाता भी का नामसे आना जाता दूसरह धुल्ओ भेडा सा और आगहाट पुर्ग के नामसे पूजल जाना जाता आ हैयर इसके अलाव मां को बता देता ऑओं है जो खोच कि ती नाहीं नांसे के दोरा की दी see के दवारा अक्षे कीरती वियाज यानी एक के वियाज के दोरा कि बिल्कुल आपको याद रखना इंपोर्टन्ट के बार पूछा गया है इसके याद को अधे अगरवाल ने किया तक यह आर्वाल नहीं और एक आपके थेस साइध एचर्टी सॉख़ा लिया सायद नीकल में अच्छी सांखा लिया यह दो उत्कुन करता था एक खूज करता थे तो बिल्कुल इन तीनु का जो संबंध है वह आठ सब्वेता से बिल्कुल इंपोर्टेंट है आपको याद रखना है इसके लाव देखो आठ सब्वेता कि और में थोड़े से अफेक्ट आपको बताना चाहूं तो इस सब्वेता हम जो लोग होते थे थे नो मकान बनाना में दूप में सुकाईगी एट और पत्थरों का परियोग करते थे ठीक है बिल्कुल आपको याद रखना है नहीं दूप आपको याद रखना है अब अगले कोशन की तरफ चलते हैं कि चोप्रा नाम ग्रंत की रचना किसने की माव जी दरियाव जी राम चरण जी रामतास जी इसका जो राइट अंसर जाएगा उप्शिन नमबर वन आपका बिल्कुल राइट अंसर जाए किसने करेते भी संत को हुआ जनम हो गया फीट हो गया तो है अंती कि मंदीर हो गया को श्रीकर्षन में पूजा में निस्कलंग के अवतार के रूप में इसकी पूजा की जाती है कौन सा निस्कलंग के अवतार ठीक है बिल्कुल आपको याद रखना एक्जाम में पूछा भी गया है निस्कलंग अवतार के रूप में किसे जाना जाता है तो वह संद माव जी क आवको जाना जाता किसे गलान जाता हो संदध्माओजी को और निश्कलंग की संपर्दाए की बात कर लिएतों तो इसका विछ में संद्माओजी सागर दूसरा आपका साम् सागर एक को आपका मेग सागर और एस इन पाच बागों बड़ा इंपोर्टेंट फैक्ट में आपको बता रहा हूं ठीक है जो कि आपको याद रखना मौस इंप बिल्कुं कि वह एक तो आपका प्रेम सागर मेक सागर साम सागर रतन सागर और अनन्त सागर इन पाच बागों आपका चोपडा गरंद में बटावा है इसके अलावद को चोपडा गरंद को दिपावली की दिन पड़ा जाता है चोपडा गरंद में बविश्यवाणिया की गई है ठीक है और यह कौन्स और दूसरे संद मावजी जो उपदेश देते थे थे वागड़ी बसाम देते थे यह आपको याद रखना वागड़ी कौन सी बसाम देते थे वागड़ी बसाम तो अब बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ अगला कोशन देख लेते हैं कि कोशन नमर तीन आपके सामने है कि इसर इसरी की पूजा किस त्योहार पर की जाती है तीज पर गंगोर पर रक्षय बंदन पर नाग बंच में तो तीन का पर इसर इसरी की पूजा की जाती है इसर यहानी पार भूती तो सर्वात ह?' तो मना जाता हूँ चैतर śukhl प्रक्सकी तर्तिया को है कि लोजो याद रेता है दूसरा मं आपको बता देता हूं घंगूर जो फैम स्जबर सबसे ज्यायदा आप बात कर लों तीज की इसका त्योहर विया आपका जेपुर का फैमास है और तीज का त्योहर का मनाया जाता है कि गनेश्वर के टीले मुख्य रूप से संबंदित हैं कौन से काल सा तो यह आपको बताना तो option 4 पर तामर संस्कृती से कि कई गणेशुर्वर०्धव्यक्ता को सब्वी ताम्रव सब्वासेट कि जन्न का जाता ठीक इस लिए गनेशुर्वर सब्वेटा का जो सम्मन्ध है वह मुख्य रूपसे ताम्र संस्क्रती के जो है ठीक है ये पहले सीकर्मре में पढ़े ले तो वर्तमान में नीम का थाना के जिले के अंदर आ चुके घंडैस्वर सब्यता में जो मकान बनाए जाते तो पत्थर के बनाए जाते दूसरा गणेश्वर सब्यता जो है कांतली नदी के तट परिस्तित थी ठीक है ये फैक्ट आपको याद रखने है अगला कोशन पाच्व ओंटेन सहर लाइट सीटी के नाम से जयता है उद्यपुर में ही अपके साबर्मती नदी वेशषी का विस्तार है साबर्मती जो मैं आके कोट TV के पाइटि से निकलती और गुजरात की परमुक नदी राजस्थान में थोड़ा सा बेकर गुजरात के परमुक करaware दिये दूदाबाद चुरे बसième वौण साबर्मतो के किनारे बसावाग। किस सावंत सिंहम का सम्मंद किसंदpower का शता कि नो है व heeft तो सब्सक्राइब कर दो भी सब्सक्राइब हो सफ और जमा कमाने दैता है तो और आपको याद रखना है दूसरा यहीं जो परमक्ड चित्रकार है वह बहुत important है आपको याद रखना तो आपका लाड़ली दास हो जाएगा एक आपका राम लाल हो जाएगा ठीक है मैं बता रहाएं बटीक है लिके अठीक बघ्र को और याutt का ननंत राम हुआ satisfying терार एक पर शूर्दवज अजय बहुत्व पत्र nee अथि क्वाज जाएगा अम्हीरच से या एक आपको जाएगा छोटू के का तुम एक जाएगा आपका पर्मग जुक parece कि मौर्ग द्वज निहाल चन्द ये आपके किसंगड सेली के प्रमुख नाने कासरे जाता वह एरिक डिकशन और फयाज अली को चाहता है वे किसको चाहता है एरिक डेक्शन और फयाज अलीको तो यह साथ्वा कुशन आपके सामने निम्नांकित में से कौन सा पुर्षकार परियावन जलवायू परिवर्तन की विबाग द्वारा प्रधान किया जाता है तो साथवे का जो राजीव गांदी राजीव गांदी परियावन स्रक्षन पुर्षकार ओप्षन नमर फूर आपका पिल्कुल राइट अंसर जाए जाएका जापान आपका बिल्कुल राइट अंसर जाएका की फुल फॉर्म के बाद कर लो तो जापान इंटरनेशनल कोपरेशन एजनसी ठीक है जो कि आप प्याद रखना मौस्ट आइमपी है अगला कोशन देखते हैं नवीन राजस्तान समाचार पत्र पर प्रतिबंद क मसेट नाम बदल्कर क्या कर दया गया था तो नोगे नाम बदलकर तरूं राजस्तान कर दिया था सो यहां 506 समाचार पत्र नंका सम्मन सीदह सीदह राजस्तान सेसे राजस्तान से आइस Bu इन रहाद में यहाद रखना है आशापुरा माता सकंब्रीं माता सक्तराय माता नागणेची तू देखो आपके जालोर की जो क्लदेवी है वह आशापुरा माता है थीके बिलकुल आपको याद रखना है और नागने ची माता आपके राठोडों की कुल देवी राठोडों की कुल देवी नागने ची माता को पूश्य नमर 11 आपके सामने कौन चा सुमेलित नहीं यह आपको बताना है कि तो ग्यारा का जो आपका गोड़ी गीठ वर्निकासी के समय गोड़ी चड़ी रसं के समय जच्चा गीठ परिवार में बालक के जनम के समय जलाक ले सût नहीं किया जाता है राड़ा का मुजे चरके जरूरर पताना वन्य जी परबंदने वरेकिस्तान पारितेंद्र परशिक्स के अंदर स्थापित किया गया है कहा पर स्थापित किया गया है बारवे का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका उप्शन नंबर तीन तालचा पर चूरूम ठीक है पूझ लागीत के बारे में पहले वाले वीडि कुमबा के द्वारा नहीं की गई आपको बताना है तो संगीत राज संगीत रतनाकर संगीत मिमान सा सूड़ परबंदी संगीत रतनाकर जो इना इसकी जो रचना है वह माराना कुमबा के द्वारा आपके नहीं की गई है क्लेर है जो दो कुशन की बात कर लेते हैं निम्ना ओदेखो डूंगरपुर आपकर जिलाता है जob Аरावली परंद्माला का सत्र बिलकुल कम हो पिलकुल थोड़ा सा है जब की अरावली की सब से जदार उच्छा ऐ आपको सिरूही जिलम मिले Бथ , कौन से जिलम मिले Бथ सिरूही जिलम तो यह 1722 मीटर कि कॲें कि इसके वाद पीं से आती शेर आती जिसके उचाने 150 सद्धात मैं मिटर कि कुक्र इसके बाद फिर आपकी दिलवार आती उसके उचा यह 1442 मिटर कि उसके बाद फिर आती अचल में गडाती आप उसको जाय एसके उचाने 167 में verses कि कोश्य नम्र 15 निम्नानकित में से कौन सा यूकुम सुमयलित नहीं है तो देख लेता है पन कौन सा यूकुम सुमयलित नहीं है माही नदी सौम बनास पोठारी सावर मती मोरेन और लूनी बांडी तो अप्षिन नमबर 3 जो है आपका बिल्कुल राइट अंसर हो जागा कुश्य नमबर 16 आपके सामने है कि का पराज्य में 2001 से 11 के दुरां कि दिला में स्क्रामिर्ण जांसनाम क burning व्रण में सबसे कम रही अगैंढ्यिंद 15 सबसे कम रही पूटा सबसे कम व्रहा हूं कि अ चाहरी लोग के अंदर हो सबसे कम ग्रामिर्ण जैरी कोख्रू आपने जाता है तो 17 जो राइट आंसर जाएगा बिल्कुल ओप्षिन नुम्र 3 कलाई में पेना जाता है कल ही मैंने वीडियो में आपको बताया था एक आप शॉच्ण कोख्रू ही कोख्रू आपके कलाई में पेना जाता कोख्रू वह चökरू कान में पेना जाता बहुत प्यारा कोशन नहीं बन सकता ही कि वैब कि आपको याद रहे हैं देख लेते हैं में आपका कौन सा यूग में गलत हैं तो देख लेते हैं पंडित नेनुराम सर्मा बुंदी चुनिलाल सर्मा बासवाडा भूपेंदरला तिरुवित प्रताबगड अम्रतलाल पायक तो उन्निस में जो सुमेलित नहीं हैं वह आपका ओप्षिन नम्बर टू option no.2 जो है आपका बिलकुल याद आपका right answer होग जाएगा बुंदी में है आपके कांति लाल तेके चुनि लाल सर्मा का सम्मन्द नहीं है वीसवा question आपके सामने है कि निम्नांकित में से किस जिलेम अरावली के साथ साथ विद्यन करम के उच्चावच के सवरूपी विद्यमान है यह बहुत प्यारा question है अरावली के साथ साथ विद्यन भी है तो वीसवे का जो आपका right answer हो जाएगा वह है चित्तोडगड option no.3 जो है आपका बिल्कुल right answer हो जाएगा इधर से थोड़ा सा अरावली है उदर से आपका विद्यन करम ना जाता है आपकी विद्यांचल प्रवत का विद्यन करम के उच्चावच सवरूपी मोजाद तो तोडगड़े कैसा किला जा रावली भी है और विद्यांचल भी कि राज्ये में भूमी अमियन के अंदर के सरवादिक शेतर परवावित है किससे 21 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा option no.2 जो है आपका बिल्कुल right answer हो जाएगा निवन में से बांग बागड़ी बोली किन जिलों में बोली जाती है तो बागड़ी जो बोली जाती है वो डूंगरपुर बासवाड़ा में बोली जाती है कावे डूंगरपुर बासवाड़ा देखो वैसे यह वागड़ी होता है लेकिन उन्होंने बांगड़ी लिखा ल बताना तो तेईस का जो राइट आंसर हो जाएगा आपदा परबंदन एव राहत विबाग ऑप्शन नमबर टू जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा बठते अगले कुशीनों की तरफ करां सरवासे बिटरने में सरवादिक वर्सा परिसर देखने को मिलता है न इस सबसे जादा कि विबिलकुल राइट आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल वर्सा परिसर देखने को मिनता कोटा न जंसंक्या में सीसू जंसंक्या जीरो चिछे आई वर का सरवाधिक परतिसत किस जिले में हैं तो पच्चेस का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट कि 1857 की क्रांती किसमें बडलू का यूद किन के बीच में हुआता है यह आपको बताना कि बड़ा प्यारा कोशन है तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मारवोर्ड और असोप के मत्य हुआ था कि 1857 की की बात कर लो तो राजस्तान में 1857 की सुरुवात होती 28 माई पैट्रिक लोरेंस सब्सक्राइब आपको याद रखना है बढ़ता अगले कुशन की तरफ कि निम्न वैसे किस मंदिर को मामा देव का मंदिर भी कहा जाता है तो देख लेते 27 सब्सक्राइब करायाटा ऑण समझायए कुमभ श्याम मंदिर कुमबलगण वाला जो है आपका इससे ही मामा देव मंदिर के नाम से जाना जाता है मैंने से किस जिले में सदाहरित और्द kommenパ disaster सदावार सदाहरित बीमिल जावाब तो आपको क्या देखनक सीरोई और मौंट आवब देखना जोभी मिल जाव तो बिल्कुल काला गोला कर देना से रहए और मौंट आवगा तो 28 का जो राइट आणसर वजाएंगा आपका Então की आप कर देख लेते हुआ तो उदेसागर पढ़ता उदेपुर में गेप सागर पढ़ता रामगट पड़ता जेपुर में तो 29 का जो आपका राइट अंसर हो जाएगा बिल्कुल कौन सा होगा तो आप्शन नमबर 3 जो है आपका बिल्कुल राइट अंसर हो जाएगा पूर आज का आकरी सवाल इस सवाल भी दो तीन बार बन गया है अच्छा सवाल है वायू की गु मिलते हैं अगली क्लास में सांधार व्याक्या के साथ तो आज के लिए सतना है तुम सभी सात्यों को धन्यवाद